गुजरात के शिक्षन के ग्षित्र में प्रांती का पर्याय विद्यार्थियों की प्रगती का नया अध्याय नविन्तम दृष्टिकोन और अभिनाव प्रयास विद्यार्थियों के लिए विश्वस्तरिय अभ्यास शेष्ट से सर्वश्वेष्ट Mission Schools of Excellence देश का सबसे बड़ा स्कूली शिक्षा मिशन हमारे दूरदर्शी प्रधान मंत्री माननिय शिन नरिंद्र भाई मोदी हमेशा से हैं शिक्षन के क्षित्र के विकास के लिए समर्पित रहे हैं अनेक चुनोतियों का सामना करते हुए मुख्यमंत्री की भूमिका में उन्होंने गुजरात के शिक्षन विकास को Mission Moore पे आगे ले जाने की ठान ली और शाला प्रवेशोटसव, कन्या के लवनी महोटसव और गुनोतसव जैसी अनिक अभिनव योजनाओं को अमल में लाकर एवम गुनवत्ता युक्त शिक्षन की ओर बढ़ने के लिए शिक्षकों की पार दर्शक भरती और जरूरी मालखा की ये सुविधाय सुनिश्चित कराते हुए उन्होंने गुजरात को शिक्षन क्षेत्र में अविरत प्रगती की नई दिशा दी उन्हें के पद जिनों पर चलते हुए गुजरात सरकार ने चात्रों को शिष्ट कम शिक्षन उप्लब्द करवाने के लिए भगिरत प्रहास किये और पिछले कुछ बर्शों में शिक्षक के गुनवत्ता में सुधार के लिए डेटा आधारिक पहल की एक श्रिंख्रा शुरुकी जिसमें शामिल है शाला प्रवेशोटसव 2.0 गुनवत्तसव 2.0 शिक्षक इवं विद्यार्थी के ओनलाइन एटिंडंस कक्षा 3 से 12 के इंद्रिक्रत सत्रान परिक्षा और इन परिक्षा के हर विद्यार्थी के हर प्रश्नकी डेटा एंट्री की जाती है जिसकी मदद से हर साल 500 करोर से अधिक डेटा पॉइंट्स विद्या समिक्षा के इंद्रिपर एकत्रित किये जाते हैं जिससे विद्यार्थियों के सीजनल माइग्रेशन का प्रिडिक्षन करके लर्निंग लॉस को कम किया जाएगा साथ ही साथ विद्यार्थि का संभविद ड्रॉप आउट प्रेडिक्षन करके उसे भी निवारा जाएगा विद्या समिक्षा केंद्र के माध्यम से सो प्रतिशत नामांकर, नियमित हाजरी और विद्यार्थियों के ग्रेड अप्रोप्रियेट लर्मिंग आउटकम्स सुनिश्चित करने की दिशा में असरकारक काम किया जा रहा है और इन सभी प्रयासों के कारण पिछले चार साल में 11.5 लाग से अधिक छात्र नीजी स्कुलों से सरकारी स्कुलों में स्थानां परित हुए हैं इन सभी कद्मों से मिली सफलता के उपरांद वर्दमान और भविश्च की स्थिटिका आकलंग करके शिक्षा की गुनवत्ता में और बेसुधार करने का गुजराद सरकार ने निश्चे किया गुजराद की तमाम 40,000 सरकारी स्कुलों को सक्षम बनाने और उनमें पढ़ने वाले 70,000,000 विद्यार्थियों और करीब 2,50,000 शिक्षकों को बहुत एक सुविधाओं का लाग प्रदान करने और शिक्षा की गुनवत्ता में अबूद पूर्व परिवर्तम लाने के लिए शुरू किया जा रहा है Mission Schools of Excellence अब बहुत ज्यादा जोर दिया जा रहा है Quality of Education 21 सदी की टेक्नोलोगी को साफ लेका 21 सदी की जरूरतों को पुरा करने वाली जरूर Education System भी उतनी ही जरूरी है इसके तहट देश के दूरदर्शी प्रदान मंत्री माननिय शी नरिंद्र मोदी के National Education Policy 2020 के विजन को साकार करते हुए गुजराग के माननिय मुख्यमंत्री शी भूपिंद्र भाई पटेल दवारा सरकारी स्कूलों को मिश्वस्तरिय बना कर शीक्षा के प्षेत्र में सरवटम परिणाम प्राप्त करने का प्रयास किया जा रहा है इस मिशन में 120 से अधिक छात्रों वाले राज्य के तमाम सरकारी स्कूल्स यानि कुल 15,000 सरकारी प्राथमिक स्कूलों को और 5,000 माद्यमिक एवं उच्चेतर माद्यमिक सरकारी स्कूलों को स्कूल्स अफ एक्सिलेंस में परिवर्थत किया जाएगा जिसके तहट बनाए जाएंगे 50,000 नए क्लासरूम्स 1,5,000 स्मार्ट क्लासरूम्स 20,000 कंप्यूटर लैब्स 5,000 स्टैम लैब्स सौर उर्जा वर्षा जल संचयन सुविधाएं और पर्यावरन प्रयोक्षाला से युक्त ग्रीन स्कूल्स विशेश आवशकतावाले बच्चों के लिए संसाधन कक्ष खेल के उपकरन CCTV कैमेरा हर कक्षा के लिए बर्गखंड और हर बर्गखंड के लिए शिक्षक की उपलब दे साथी करियर मागदर्शन और कॉम्पिटिटिव परिक्षाओं के लिए तालिन भी दी जाएगे इन स्कूल्स में 21 सदी के कौश्चल विकास पर ध्यान केंद्रिक करते हुए एक विवाशी एक्सिलेंस पाचिक्रम द्वारा ओरिंग आर्टिफिशल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग जैसी तक्निकों का भी प्रशिक्षर दिया जाएगा अधिक से अधिक छात्र स्कूल्स ओफ एक्सिलेंस का लाब उठा सके इस हितु से स्कूल चांस्पोटेशन सेल की भी स्थापना की जाएगी निश्रक परिवहन के माध्यम से छोटे सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले चात्रों को नजदी की स्कूल ओफ एक्सिलेंस में दाखला लेने के लिए प्रेरित किया जाएगा Mission Schools of Excellence के तहट विद्या समिक्षा केंद्र के एक विशेश नियंदरन कक्ष से पसंद की गई स्कूलों की गहन और निरंतर टागेट इन मोनिटरिंग की जाएगी और राज्य भर के प्रत्यक्षांत्र के लर्निंग आउटकम का विश्लेशन होगा गुजराज स्कूल क्वालिटी एक्रेडिटेशन कांसिल यानि GSQAC की टीम द्वारा इन स्कूलों का मुल्यांकन होगा और एक वर्ष में तीन हजार स्कूल्स और चार वर्ष के अंति तक कुल बीस हजार स्कूलों को स्कूल्स अफ एक्सलेंस के तौर पर प्रमानित किया जाएगा दस हजार करोड रुपे के बजट के साथ Mission Schools of Excellence देश का सबसे बड़ा स्कूली शिक्षा मिशन है जिसे World Bank एवं Asian Infrastructure Investment Bank का सहयोग प्राप्थ हुआ है यह आजादी का हमरे काल है हम आजादी के 75 साल में है जब भारत 100 साल की आजादी का समारो बनाएगा तब का भारत कैसा होगा इसके लिए हमें अभी से काम चगना है माननीय प्रधानमंत्री शिन नरेंद्र भाई मोदी के 2047 तक भारत को एक विक्सिक देश बनाने के सपने को साकार करने की नियू में है एक मजबूत और ठोस शिक्षा प्रणाली और इसे सार्थक करने के लिए Mission Schools of Excellence द्वारा कटी बद्ध है गुजराज सरकार हमारे लिए ये अत्यन थर्ष और गौरों की बात है कि आज माननीय मुख्यमंत्री श्री भूपेंद्र भाई पटेल की उपस्तिती में हमारे माननीय प्रधानमंत्री चिन नरेंद्र मोदी द्वारा Mission Schools of Excellence का शुभारम किया जा रहा है चात्रों की सर्वानियन प्रगती का संकल शिक्षण की होगी जैसे ताया कल स्कूलों और शिक्षकों का होगा विकास एक उज्वल भविश्य का मिलेगा विश्वास श्रेष्ट से सर्व श्रेष्ट Mission Schools of Excellence देश का सबसे बड़ा स्कूली शिक्षा मिश्ण झाल